नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके, जान सके। आज दिनांक है 2 फरवरी सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। माघ मास है, कृष्ण पक्ष है, शिशिर ऋतु है, तिथि आज की सप्तमी है और आज का वार है शुक्रवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो स्वाति नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि रहेगा। योग शूल है दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट तक, आगे गंड योग है और योग की दृष्टि से आज का दिन बिल्कुल भी शुभ नहीं है। तो कोई अच्छा कार्य करने जा रहे थे, कोई बिजनेस डील या कोई रिश्ते की बात, तो आज के दिन टाल दीजिए। करण भव है दोपहर बाद चार बज के पाँच मिनट तक, आगे बालव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह सात बज के बारह मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के नौ मिनट का है। आज का राहु काल सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे के बीच है, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा नहीं करनी चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के अट्ठारह मिनट से दोपहर एक बज के दो मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है सुबह नौ बज के तेईस मिनट, दस बज के सात मिनट, दोपहर एक बज के दो मिनट और एक बज के छियालीस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य पश्चिम दिशा की यात्रा है, तो फिर एक छोटा सा परिहार करें। परिहार इस प्रकार करना है कि पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़े से राई या जौ के दाने खाइए और पांच कदम पीछे चलिए। और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का या अपने भगवान श्री राम का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें, तो यात्रा भी अच्छी रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे और दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ बजे से लेकर सुबह दस बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर बारह बज के चालीस मिनट से दोपहर दो बजे तक, फिर शाम पाँच से छः बजे के बीच। ये वो कालखंड है जो बाकी दिन की अपेक्षा थोड़ा ठीक है, अच्छा है। तो कोई एफर्ट्स ही करने हैं आपको तो इस दौरान करें ताकि सफल होने के चांसेस ज़्यादा मिलें। आज की चंद्र राशि दर्शकों तुला है, यानी चंद्रमा तुला राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले जो अविवाहित हैं उनके रिश्ते की बातें आगे बढ़ेंगी। वहीं वृष राशि वालों का डूबा हुआ पैसा आ सकता है वापस। मिथुन राशि वाले छात्र छात्राओं और कला से जुड़े लोगों के लिए योग कारक दिन है। कर्क राशि वाले रहेंगे आज चिंताग्रस्त, किसी की चुपती बातें आपको परेशान कर सकती है। सिंह राशि वाले आज अपने मित्रों के साथ करेंगे फाइनेंशियल प्लानिंग। वहीं कन्या राशि वाले पुराने निवेश दे सकते हैं आपको बड़ा लाभ। तुला राशि वाले आज सोच समझ कर, सोच विचार कर बहुत ज़्यादा समय खराब कर देंगे, लेकिन जीवन साथी से चल रहे विवाद आज आपके सुलझ जाएंगे। वृश्चिक राशि वाले आर्थिक नुकसान का सामना आपको करना पड़ सकता है, विवाद भी हो सकते हैं। धनु राशि वालों को लंबे समय तक होने वाला कोई आर्थिक लाभ संभव है। वहीं मकर राशि वाले जो लोग नौकरी की तलाश में थे उन्हें निश्चित रूप से लाभ होगा।
कुंभ राशि वाले धार्मिक स्थान की यात्रा करेंगे, देवी मंदिर के दर्शन से होगा कल्याण। मीन राशि वालों को स्वास्थ्य का रखना है विशेष ध्यान, खास करके डायबिटीज के रोगी रहे सावधान। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, बड़ी उपलब्धियां वही प्राप्त करते हैं जो विकट श्रम और अनुशासन से अनवरत प्रयास करते हैं। ऐसे में साधनों का होना ना होना कोई विशेष महत्व नहीं रखता। आवश्यक नहीं कि प्रत्येक व्यक्ति को एक सी परिस्थितियां प्राप्त हो। हो सकता है प्रारब्ध के वश किसी को अनुकूल माहौल मिले, किसी को संघर्ष में जीवन, लेकिन सफलता प्राप्ति में सबसे बड़ा फैक्टर हमेशा से आपका दृढ़ निश्चय और कार्य में जुटे रहने की क्षमता हुआ करती है। इस पर शास्त्र में एक सुंदर उदाहरण दिया गया है कि रथस्येकम चक्रम भुजंग यमिता सप्तुरंगा निरालंबो मार्गश्चरण रहित सारथिरपि रविर गच्छन्त्यंतम दिन प्रतिदिनम पारस्य नभस्य क्रिया सिद्धि सत्वे भवति महताम नोपकरणे। इसका अर्थ यह है कि सूर्य के रथ को एक ही पहिया है और सांप की यानी सर्प की बनी हुई लगाम है जिससे संयमित किए हुए सात घोड़े हैं। आलंबन रहित मार्ग है, कहीं रुक नहीं सकते, कहीं रेस्ट नहीं कर सकते, बिना पैर का सारथी अरुण है। तो साधनों की इतनी कमी या कहें कि साधनों की इतनी मर्यादा होने पर भी सूर्य रोज सारे आकाश में घूमते हैं, क्योंकि महापुरुषों की कार्य सिद्धि उनके सत्व पर निर्भर करती, ना कि साधनों पर। तो ये साधनों पर डिपेंडेंसी ना रखें, अपने ऊपर डिपेंडेंसी रखें, अपने ऊपर विश्वास रखें कि मैं ये कर सकता हूँ। कोई भी काम हो, आप दृढ़ निश्चय कर लेंगे, अनुशासित रहेंगे और मेहनत करेंगे तो काम हो जाएगा, बशर्ते आपके पास साधन हो ना हो। हमारे पूर्व राष्ट्रपति जो अब्दुल कलाम जी थे, वो स्ट्रीट लाइट में पढ़ाई करते थे। ऐसा नहीं था कि लाइट होगी, कमरा होगा, रूम होगा, एटमॉस्फेयर होगा, लाइब्रेरी होगी, तो स्ट्रीट लाइट में पढ़ाई करके भी वो राष्ट्रपति बने, वैज्ञानिक बने। तो ये सब चीज़ें बहुत ही छोटी हुआ करती है, सबसे मजबूत होता है दृढ़ निश्चय। तो ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से करके आपको देते हैं और जिन्हें करके सफलता की ओर बहुत ही तेज गति से, दृढ़ता से असफलता को पीछे छोड़ते हुए आप अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी आज माता लक्ष्मी के शतनाम का यानी अष्टोत्तर शतनामावली का यथाशक्ति जप कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और गौ माता को मीठे चावल खिलाइए। आज भगवान शिव जी पर किया गया फलों के रस से अभिषेक और महामृत्युंजय मंत्र का यथाशक्ति जाप आपके आने वाले वर्ष को बहुत ही सुंदर और योग कारक बना देगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, कभी-कभी रोग के कारणों का अनुमान नहीं लग पाता है, कितने भी दवा इलाज सब करवा लें लेकिन समस्या ज्यों की त्यों बनी रहती है। ऐसे में आज के दिन एक बहुत ही सटीक उतारे का प्रयोग कर आप इस समस्या से बाहर आसानी से आ सकते हैं। जिस प्रकार के आज के दिन के योग हैं तो अशुभ योग में इस प्रकार के उतारे ज़्यादा अच्छा काम करते हैं।
इसके लिए करना सिर्फ ये है कि दोपहर एक बज के चार मिनट से दो बज के एक मिनट के बीच सवा दो किलो बाजरे का दलिया तैयार करें, उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लें, उसे एक मटके में भरें और इस मटके को रोगी के सर पे से सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं और फिर इसे ले जाकर चौराहे पर या किसी सुनसान स्थान पर यानी उजाड़ वीरान स्थान पर रखाएं। जाते वक्त आते वक्त आप बिल्कुल मौन रखेंगे, मटकी रखने के उपरांत पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे। आज से ही इस उतारे से रोगी को आराम मिलने लगेगा और स्वास्थ्य में प्रत्यक्ष सुधार होते हुए आप देखेंगे। ऐसे ही आज शाम आठ बज के पंद्रह मिनट से आप एक मंत्र प्रयोग करके भी इस प्रकार के जीर्ण रोगों से मुक्त हो सकते हैं। कभी-कभी होता यह है कि अनेक जन्मों के कर्म भी आड़े आ रहे होते हैं, हमें स्वास्थ्य लाभ नहीं लेने देते हैं। ऐसी स्थिति में आज आप एक पूजा संपन्न कर लीजिए। इसके लिए करना यह है कि एक सजल नारियल लीजिए, यानी पानी वाला नारियल लें, उड़द की मिठाई लें, शिव मंदिर जाएं, पंचोपचार से शिव जी का पूजन करें और एक दीपक प्रज्वलित करें और भगवान धर्मराज का ध्यान करें जो हमारे कर्मों का हिसाब किताब बही खाता रखते हैं। इसके बाद साधना का संकल्प लें, जल हाथ में लेके बोलें कि मम सकलापदाम विनाशनाय सर्व रोगाणाम प्रशमनार्थे श्री धर्मराज मंत्र जप महम करिष्ये। इस प्रकार से आप जल हाथ में लेकर बोलें और जल को छोड़े भगवान के सामने और फिर इस विशिष्ट मंत्र की कम से कम एक तीन माला या अधिकतम कर सकते हैं तो सत्ताईस माला का जाप कर लीजिए, तो बहुत ही जल्दी आपको आराम मिलेगा। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम क्रोम ह्रीम आम वेम वेतवस्ताय धर्मराजाय भक्तानुग्रह कृते नमः। फिर से समझिए, ओम क्रोम ह्रीम आम वेम वेतवस्ताय धर्मराजाय भक्तानुग्रह कृते नमः। दर्शकों, आज ही से चमत्कारिक रूप से आपके रोगों में कमी आएगी, स्वास्थ्य लाभ होगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसी अत्यंत विकट रोग की स्थिति में या एक्सीडेंट हो जाए या किसी ऑपरेशन की स्थिति है, घर का कोई सदस्य है जिनका कोई इस प्रकार का इलाज चल रहा है, तो बाकी सदस्य भगवान हनुमान जी और सीताराम जी को नारियल वस्त्र अर्पित कर इस बहुत ही विशिष्ट चौपाई का सतत जाप करें, यानी मन ही मन जप करते रहे जब तक संकट न टल जाए और हमें शुभ समाचार न प्राप्त हो जाए। ध्यान से समझिएगा चौपाई। नाम पहारू दिवस निसी ध्यान तुम्हार कपाट, लोचन निज पद जंत्रित जाही प्राण के ही बाट। भगवान श्री राम का ध्यान करते हुए आपको चौपाई करनी है। फिर से समझते हैं। नाम पहारू दिवस निसी ध्यान तुम्हार कपाट, लोचन निज पद जंत्रित जाही प्राण के ही बाट। इस प्रकार से आप इसको सतत जप करते रहिए, बहुत ही अच्छी शुभ सूचना आपको प्राप्त हो जाएगी। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, रोग मुक्ति करवा रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक अवधेश देव सिंह जी की। तीस अप्रैल दो हज़ार चार का जन्म है, नासिक में, सुबह छः बज के पचास मिनट। प्रश्न है, रोजगार क्या होगा, करियर क्या होगा? अवधेश जी, आपके फूड संबंधित काम, भोजन संबंधित काम जैसे होटल मैनेजमेंट या शेफ बनने के योग हैं। इसके अलावा दूसरा आपका जो ऑप्शन रहेगा, विकल्प रहेगा, वो शिक्षा या कोई लैंग्वेज से संबंधित, भाषा संबंधित काम जैसे अनुवादक के कार्य होते हैं। विदेश बसने के प्रबल योग है। शुभ फल प्राप्ति के लिए कुछ उपाय भी करने होंगे, जैसे कि गले में एक पन्ना पहन लीजिए, बुध के सात गुना जप करवा लीजिए। साथ ही चंद्र राहु ग्रहण के दोष का जो एक बिल्कुल संकल्प के साथ कि मेरे को ग्रहण दोष है मेरी जन्म पत्रिका में, इसीलिए करवा रहा हूँ, ऐसा एक रुद्राभिषेक भी करवा लीजिए।
तो बहुत जल्दी आपको आराम मिल जाएगा। आज की दूसरी पत्रिका ये है आरव माथुर जी की। इनके माता पिता ने पत्रिका भेजी है। 10 अक्टूबर सन 2010 का इनका जन्म है, सुबह सात बज के चालीस मिनट, जयपुर। प्रश्न है, क्या काम धंधा करेगा बालक, यानी क्या करियर रहेगा, पढ़ाई क्या करवाई जाए इसे। देखिए, कुंडली में प्रबल राजयोग है, लग्जरी जीवन जीने की प्रबल संभावना है। पढ़ाई सी ए, सी एस या एम बी ए, फाइनेंस आदि की करवाएं। भविष्य में नौकरी के योग कम है, अपना काम, स्वरोजगार, सर्विस इंडस्ट्री या फिर व्यापार के योग प्रबल बनते हैं। लेकिन इनकी कुंडली में दिख रहा है कि सफलता एकदम सीधे सीधे नहीं मिलेगी, बहुत ही मेहनत के बाद मिलेगी और जीवन में बहुत से निर्णय इनके गलत सिद्ध होंगे। तो ऐसी स्थिति को सुधारने के लिए शनि बुध के जप अवश्य करवा लीजिए। आज की तीसरी पत्रिका आई है हमारे दर्शक रमेश शर्मा जी की जयपुर से। 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी का इनका जन्म है, शाम 8 बजे, जयपुर। आय कब से ठीक होगी, सोर्स ऑफ इनकम कब से सुधरेगा? देखिए, आपकी जन्म पत्रिका में भीषण बंधन योग है, यानी पाप कर्तरी योग है। ऐसा योग पूर्व जन्मों के शत्रुता के चलते होता है, जिसमें इस जन्म में आप पर किसी प्रकार की दृष्टि दोष या तंत्र प्रयोग, अभिचार इस प्रकार के, या कहें कि दूसरों के नेगेटिव विचारों से आप ग्रस्त हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में आप सबसे पहले अपने शुभ त्रिकोण को बल दें। जन्म पत्रिका का शुभ त्रिकोण होता है लग्न पंचम नवम। तो गले में एक मोती पहने, हाथ में पुखराज पहने, नित्य दुर्गा शतनामावली के 51 पाठ कीजिए, तो आपको एक डेढ़ वर्ष की थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो इस समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। विशिष्ट लाभ के लिए राहु शनि की शांति करवा लीजिए, तो जल्दी जल्दी आपको लाभ मिलेगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा हमने की है, जो सत्संग हमने किया है, इसे अपने जीवन में उतारेंगे और धीरे धीरे आपका जीवन शिव में, सत्य में और आनंद में होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो, मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।